भारतीय जनता पार्टी ने मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के बाद अब राजस्थान में भी सबको चौंका दिया है। राजस्थान के नए मुख्यमंत्री के नाम का ऐलान हो गया है। bhajanlal sharma के हाथों में अब राजस्थान की कमान सौंपी गई है। बीजेपी विधायक दल की बैठक में उनके नाम पर सर्वसम्मति से मुहर लगाई गई है। अब से थोड़ी देर बाद राज्यपाल कलराज मिश्र से मिलकर वो सरकार बनाने का दावा पेश करेंगे। सुबह से लगातार Vasundhara Raje के नाम को लेकर चर्चा खूब चल रही थी। माना यह जा रहा था कि एक बार फिर महारानी को राजस्थान की कमान सौंपी जाएगी, लेकिन जैसे ही विधायक दल की बैठक शुरू हुई, महारानी के हाथ में एक पर्ची दिखाई पड़ी, जिससे कि यह पता चल गया कि महारानी नाम का ऐलान करेंगी, न कि सत्ता संभालेंगी। और हुआ कुछ वैसा ही। विधायक दल की बैठक में bhajanlal sharma का नाम सामने आया। इससे पहले पार्टी ने केंद्रीय गृह मंत्री राजनाथ सिंह, सरोज पांडे और विनोद तावड़े को पर्यवेक्षक बनाकर जयपुर भेजा था। इससे पहले पूर्व मुख्यमंत्री Vasundhara Raje ने दिल्ली में बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा से भी मुलाकात की थी। वसुंधरा ने चुनावी नतीजों के बाद पार्टी के कई दिग्गज नेताओं से बातचीत भी की और पार्टी के विधायकों के साथ उनकी मुलाकातें देखी गईं। हालांकि नड्डा से मुलाकात के बाद वसुंधरा के सुर बदले बदले से नजर आए। उन्होंने खुद को पार्टी का अनुशासित कार्यकर्ता बताया था। आपको बता दें कि राजस्थान में विधानसभा चुनाव के नतीजे 3 दिसंबर को घोषित हुए थे। इसके बाद भारतीय जनता पार्टी ने शुक्रवार को राजस्थान में मुख्यमंत्री के चयन के लिए होने वाली विधायक दल की बैठक के लिए केंद्रीय पर्यवेक्षकों की नियुक्ति की थी। वहीं केंद्रीय मंत्री राजनाथ सिंह, राज्यसभा सांसद सरोज पांडे और राष्ट्रीय महासचिव विनोद तावड़े को राजस्थान का पर्यवेक्षक नियुक्त किया गया था। बीजेपी के भीतर और बाहर आधा दर्जन से अधिक मुख्यमंत्री की कुर्सी के दावेदारों की चर्चा थी। इनमें Vasundhara Raje सबसे आगे चल रही थीं। इनके अलावा दिया कुमारी, किरोड़ी लाल मीणा, गजेंद्र सिंह शेखावत, ओम माथुर, अश्विनी वैष्णव और बाबा बालकनाथ के नाम भी इस रेस में शामिल थे। इससे पहले राजस्थान के राजसमंद की सांसद दिया कुमारी और जयपुर के सांसद राज्यवर्धन सिंह राठौर को भी लेकर चर्चा खूब हुई थी। अटकलें लगाई जा रही थीं कि पार्टी वसुंधरा के अलावा किसी दूसरे चेहरे पर दांव खेल सकती है। बीजेपी ने मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़ और तेलंगाना के विधानसभा चुनाव में कुल 21 सांसदों को उम्मीदवार बनाया था। इनमें से 12 ने जीत दर्ज की थी। बीजेपी ने मध्य प्रदेश और राजस्थान में 7-7 और छत्तीसगढ़ में 4 और तेलंगाना में 3 सांसदों को विधानसभा चुनावी मैदान में उतारा था। मरुभूमि की बात करें तो Vasundhara Raje की छवि एक आक्रामक नेता के तौर पर यहां देखी जा रही थी और माना यह जा रहा था कि एक बार फिर महारानी के हाथ में ही राजस्थान की सत्ता सौंपी जाएगी। पिछले कई दिनों से ये चर्चा तेज थी। विधायकों के साथ महारानी का डिनर भी ये बता रहा था कि वो आलाकमान पर दबाव बनाने की कोशिश कर रही हैं। लेकिन फिलहाल खबर ये है कि bhajanlal sharma अब राजस्थान की कमान संभाल रहे हैं। Video desk, Amar Ujala dot com.
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।